हेलो वेलकम बाग तु माई चानल दीमेका और मैं आमेका आपके साथ एक नया वीडियो लेकर आई हूँ तो आपने अल्रेडी टाइटल बढ़ लिया होगा कि आज का टाइटल है जीरो बजट बड़े डेकोरेशन तो आज में आपके साथ कुछ बड़े डेकोरेशन आइडि दो मेथट शेयर करूंगी कि मैंने दो फोटो फ्रेम्स और दो वोर्ट डेकोरेशन किया है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब रही किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल आभू और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और कमेंट करके मुझे जरूर बताए तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो तो सबसे पहले हम कुछ फोटो लेंगे और एक कार्टून लेंगे उसको हम फोटो के शेप का कट कर लेंगे और मैं यहां करती हूँ मैं फोटो के सेफ पर मैं कार्टून को कर लूँगी और उसके बाद मैं यह कारते करना शूरू कर आइंगे मैंने जो बारा पोटो ज そう जाक है उनको पेस्ट कर लिया है और यह मैंने रेडि कर लिया है। उसके बाद मैं जो letters है 1 से लेके 12 तक के letters को लिखूंगी एक चार्ट पेपर पर और उसके बाद उसको cut करके paint करके और मैं अगीन एक cardboard के उपर चकाऊंगी उस size का और उसको इसके साथ cello tape की help से attach करूंगी जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं तो ऐसे मेरा ये सारा letters तैयार हो गया और मैंने सारे photos और letters को attach कर दिया है अब मैं सारे को paste करूंगी serial wise उनकी help से और उसके बाद इसको hang कर दूँगे तो hang करने के बाद कुछ इस तरीके का ये photo frame बनके ready हो जाएगा इन photo frame के लिए हम सबसे पहले tessels ready करेंगे तो मैंने यहाँ पर tessels कैसे ready किया है आप देख सकते हैं कर दो झाल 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 थे टेसल्स बनके रेडी हो गया और ऐसे मैंने कुछ नाइन टेसल्स रेडी किए हैं रेड और वाइड कलर में तो मैं इसको त्रीखें पीर्स में इसको एक घेल्प से हैंङ करने के लिए बनाऊगी और यहाँ पर मैंने दोर यूज में ुज किया या अगर आपके पर कोई भी pipe नहीं है तो आप cardboard को ही roll करके उसको use कर सकते हो या आप कोई wooden piece भी use कर सकते हो यहाँ पर तो यहाँ पर मैंने pipe use किया है और मैं pipe को भी थोड़ा decorate करूँगी उनकी help से और उसके बाद मैं सारे tessles को उनकी help से hang करूँगी और उसके उपर से मैंने same cardboard का जो photo frame है वो ready किया है मैंने और उसको मैं 3 के ratio में paste करूँगी यह मेरा again एक wall hanging photo frame बनके ready हो गया है और zero budget में यह था मेरा zero budget body decoration idea अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को like करें और comment करके मुझे जरूर बताए और मेरे चैनल को subscribe करें तो फिर मैं मिलती हूँ आपसे next वीडियो में तब तक के लिए bye bye